कार्ल मार्क्स का नाम Political Sociology हो या इकनॉमिक्स का फील्ड हो, एक इंतहाई अहम नाम है। और मार्क्सिज्म की बात जब Political Sociology के कॉन्टेक्स्ट में होती है तो बाबाए Political Sociology के तौर पर कार्ल मार्क्स का नाम जो है वो जाना जाता है, क्योंकि उनका जो कंट्रीब्यूशन है सब्जेक्ट के हिसाब से, लोगों के हिसाब से, लोगों को समझने के हिसाब से, ख़ास तौर पर मुआशरे के अंदर जो इख्तलाफात हैं उनका ताल्लुक़ जो उन्होंने मुआशी हालात से जोड़ा और मुआशी हालात कैसे किसी भी मुआशरे पर असरअंदाज होते हैं, वो कार्ल मार्क्स के हिस्से में ही ये शोहरत आई। उन्हीं का जो जो नाम है कार्ल मार्क्स का एज़ पॉलिटिकल सोशियोलॉजिस्ट, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस की वजह से ही ये नाम बना है। Marxism is both a social and political theory which encompasses Marxist class theory and Marxism economics. यानी कार्ल मार्क्स की जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ मुख्तस नहीं है कि उन्होंने इकोनॉमिक फ़िलासफ़ी दी, बल्कि इकोनॉमिक के साथ साथ जो उनके ख़यालात सियासी हवाले से उनका जो ताल्लुक़ जोड़ा गया, उन इन्हीं कोशिशों की वजह से कार्ल मार्क्स की जो क्लास कॉन्फ्लिक्ट की थ्योरी है वो आज तक उस पर बहस भी होती है और Political Sociology का एक अहम तरीन टॉपिक है। मार्क्सिज्म की जो फर्स्ट इंट्रोडक्शन हुई दुनिया के साथ, that was in 1848। फिर उनका जो हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म का कॉन्सेप्ट आया, जिसकी बात बात या बेस ये थी कि जो ideas are the products of the material struggle for existence in the economic base of society and a change in society emerges from this struggle. कि मुआशरे के अंदर जो स्ट्रगल है वो किस बात के लिए होती है? According to Karl Marx the actual base of this struggle is the economic basis. हर इंसान अपने सर्वाइवल के लिए ये चाहता है कि उसके पास कुछ ज़राए मौजूद हों। उन ज़राए के हसूल के लिए जब वो जदोजहद करता है, जब वो कोशिश करता है, तो इस कोशिश के नतीजे के तौर पर मुख्तलिफ़ तबक़ात के दरमियान एक जंग का आगाज़ होता है, मफादात की जंग का। चुनाचे ये कार्ल मार्क्स की एक बेसिक फ़िलासफ़ी है। फिर ख़ास तौर पर कार्ल मार्क्स ने जो बात की उसका ताल्लुक़ अगर हम जोड़ना चाहें कि बहुत अरसे से जो इंसानी सोसाइटीज़ के अंदर एक क्लासिकल सोसाइटीज़ थीं जो ancient Rome and Greek time period पर थीं, उस वक्त ज़राए की तकसीम के और पैमाने थे, फिर फ्यूडल सोसाइटीज़ आ गईं जो ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट के अंदर आईं, जहाँ पर वो लोग जिनके पास ज़मीनी जायदादें थीं, जिनके पास ज़राए मौजूद थे, उन फ्यूडल्स ने बहुत अरसा तक अपने कबाइल के ज़रिए दुनिया के ऊपर जो है अपने अपने हिस्सों के अंदर अपनी जो सुप्रीमेसी थी उनको कायम किया। फिर उसके बाद एक दौर आया जब कैपिटलिस्ट क्लासेस राइज करना शुरू हुई, यानी वो लोग जिनके पास ज़राए ज़्यादा थे, सरमाया ज़्यादा था, उस सरमाए की वजह से उन्होंने दीगर तबक़ात के ऊपर अपनी सुप्रीमेसी कायम करने की का आगाज़ कर दिया। तो ये सब जो पीरियड्स हैं they are categorized in way production happens और मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या है, यानी माशरे के अंदर जो पैदावार है वो कहाँ से आती है, क्या ज़राई ज़मीनों से आती है, क्या सनतें हैं, और फिर मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या है, और फिर मोड ऑफ प्रोडक्शन के लिए जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़राए किसके कब्ज़े में है, वो किसके पास है जिसके ज़रिए वो बाकी लोगों को कंट्रोल करता है। क्योंकि देखिए अगर पैसा है तो पैसे को जब तक किसी जगह पर इन्वेस्ट नहीं किया जाएगा उसमें इजाफ़ा मुमकिन नहीं। तो जिन लोगों के पास पैसा होता है वो कभी सनतों में इन्वेस्ट करते हैं, कभी उसके लिए और तरीके ढूंढते हैं। लेकिन जिनके पास ज़राए मुयस्सर नहीं होते, जो डिपेंडेंट हैं उन लोगों पर जिनके पास ज़राए मौजूद हैं, तो लाजमी बात है कि ज़राए वाले अफराद और जिनके पास नहीं है उनके दरमियान कश्मकश जारी रहती है। उन लोगों को अपने दौलत में इजाफ़ा करना है जिनके पास नहीं है, उन्हें अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़राए चाहिए। तो ये जो कश्मकश है, तबक़ाती कश्मकश, और फिर उसके साथ साथ वो जिनके पास मौजूद है, जो हैव्स हैं, और वो जिनके पास मौजूद नहीं है, इनकी कश्मकश माशरों के अंदर बहुत सारी मुश्किलात भी खड़ी करती है और माशरों के अंदर बहुत सारे चैलेंजेस भी आते हैं। इसी तरीके से we can say that class consciousness it actually creates the fight for the rights and definitely a stage comes when there can be some revolution. हम इसको आसान लफ्ज़ों में अगर कार्ल मार्क्स की फ़िलासफ़ी को समझना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि मुआशरा मुख्तलिफ़ तबक़ात, मुख्तलिफ़ क्लासेस पर वजूद में आता है। कार्ल मार्क्स के नज़दीक दो क्लासेस अहम तरीन हैं, एक वो जिनके पास, जिनके कब्ज़े में ज़राए मौजूद हैं, और एक वो क्लास जिनके पास ज़राए नहीं हैं और वो अपनी ज़िंदगी, अपने सर्वाइवल के लिए डिपेंडेंट हैं उस दूसरे तबके के ऊपर।
चुनाचे इन दोनों के दरमियान जो जिदोजहद है, जो जो स्ट्रगल है, और वो लोग जिनके पास नहीं है, जब वो इस पूरे सेटअप को चेंज करने की कोशिश करते हैं तो पहले एक तबकाती कश्मकश का आगाज़ होता है। कई दफ़ा ये तबकाती कश्मकश इतनी बढ़ सकती है कि बाकायदा तौर पर तहरीकें चलती हैं, और कभी ये भी हो सकता है कि वो तहरीकें जो हैं वो इनकलाब की शक्ल इख्तियार कर लें। यानी कार्ल मार्क्स माशरे के अंदर एक मुसलसल तनाव, एक कश्मकश और उसके साथ साथ होने वाली जदोजहद और फिर उसके एक मंतकी अंजाम की बात करते हैं, और यही उनकी फ़िलासफ़ी की बेस है।